तो हाँ जी नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आपके प्यारे से चैनल GLS STUDIES में। तो इस वीडियो में हम क्या देखने वाले हैं, तो इस वीडियो में से-, सेकंड पाली का, ठीक है, सेकंड पाली का हम आंसर की लेके आ गए हैं और 100% सही जवाब है, सभी 100% सही रहेगा। तो आप लोग मिला लीजिएगा, हमारा सेट आई है, आपका कोई भी सेट हो उससे कोई भी मतलब नहीं है, आपका सभी सही आंसर होगा, केवल अपना मिलाते चलिएगा। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के भी स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका आ चुका है कि यदि three x plus four Y बराबर टेन और टू एक्स माइनस टू वाई बराबर टू हो तो क्या निकालना है आपको, एक्स और वाई का वैल्यू निकालना है। तो आपका क्या हो जाएगा, पहला का ऑप्शन नंबर ए हो रह जाएगा, क्योंकि इसमें पुट करके देख लीजिए, दो रखिएगा तो तीन दूनी का छः और चार रखिएगा तो दस आपका आसानी से मिल जाएगा। रैखिक समीकरण युग्म इसका कितना हल होगा, ठीक है, यह क्या होगा, तो अगर आप इसका निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, तो यह क्या हो जाता है, तो अगर इसका निकालेंगे ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू, इसको करिएगा तो आपको कौन सा मिलेगा, तो आश्रित मिलेगा, ठीक है, यानी दूसरा का क्या हो जाएगा, ए वन बटा ए टू आश्रित क्या होता है, does not equal to B one बटा बी टू होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा नंबर क्वेश्चन, रैखिक समीकरण इतना इतना को आलेख किस प्रकार का होता है, तो किस प्रकार दो बटा तीन करेंगे और तीन बटा दो करेंगे, ठीक है, माइनस का, तो यह हमारा क्या हो जाएगा, दोनों असमान है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, प्रतिच्छेद सरल रेखा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, समीकरण निकाय इतना के हल होंगे, क्या हल होंगे, ठीक है, तो दो बटा चार करेंगे, फिर तीन बटा छः करेंगे, फिर पाँच बटा सात, ठीक है, तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, तो यहाँ पे यह डज नॉट इक्वल टू मिल रहा है, तो इसका क्या हो जाएगा, कोई हल नहीं होगा। चलिए जल्द से जल्द एक सरल रेखी इतना इतना के समानांतर हो तो पी का मान क्या हो जाएगा, तो चार बटा दो कर लेंगे और पी बटा नाइन कर लेंगे, तो यहाँ से दो निकल जाएगा, तो फिर नौ बटा आठ पी बराबर का निकल जाएगा हमारा अट्ठारह, option number C is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या करें, आइए देख लेते हैं, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से समानांतर श्रेणी में कौन सा नहीं है, नहीं है तो हमारा कौन नहीं है, ठीक है, तो कौन नहीं है तो चार और दस, ठीक है, यहाँ पे कौन नहीं है तो यह नहीं है क्योंकि यहाँ पे सर्व अंतर आपका क्या है, तो चार दस पंद्रह बीस, ठीक है, तो यह नहीं है क्योंकि यहाँ पे अंतर गड़बड़ा रहा है। चलिए इसका देखते हैं, इसका क्या हो जाएगा, तो इसका सर्व अंतर आपको निकालना है, ठीक है, एक्स का मान निकालना है, तो क्या करेंगे, तो सेकंड माइनस फर्स्ट कर देंगे, सेकंड माइनस फर्स्ट कर देंगे और थर्ड माइनस सेकंड कर देंगे, तो आपको क्या आंसर मिलेगा, आपने किया होगा तो इसका आंसर तीन आया होगा, option number A is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि इसका हमको मान बताना है, ठीक है, ए चालीस तो ए चालीस बराबर ए उनचालीस डी कर दिएगा और ए माइनस क्या कर दीजिएगा, चौंतीस डी करिएगा, तो ए ए कट जाएगा, यानी फाइव डी निकल के आएगा, फाइव डी सात में गुना करेंगे तो सात पच्चे पैंतीस, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका आना चाहिए, ठीक है, क्या आना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि समानांतर श्रेणी का सातवां पद चार हो, सार्व अंतर माइनस चार हो, तो इसका प्रथम पद क्या होगा, यानी ए प्लस सिक्स डी हमको चार दे दिया है, सार्व अंतर कितना दे दिया है चौबीस, यानी अट्ठाईस, तो ए बराबर हमारा अट्ठाईस निकल के आ गया, सॉरी ए बराबर हमारा देखिए ए प्लस के रहा है, ए प्लस सिक्स डी है बराबर में चार है, ठीक है, तो छः चौका चौबीस, यहाँ से क्या निकला ए बराबर माइनस का चौबीस निकला और चार, ठीक है, तो यह बच्चा मारा है चौबीस, जो गलत हो जाएगा इसका, जो गलत हो जाएगा क्या हो जाएगा डी हो जाएगा। देखिए इन्होंने क्या सॉल्व किया ए प्लस सेवन डी में, जो गलत हो जाएगा ए प्लस सिक्स डी होगा। चलिए यदि समानांतर श्रेणी के एन पदों का योगफल four A N square plus two N है, तो समानांतर श्रेणी का अंतर क्या होगा, तो अंतर क्या होगा, तो दसवां का हमारा सही जवाब कौन सा जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, छः हो जाएगा, एक दो तीन रख के आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बिंदु इतना इतना का मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु क्या होगा, तो दोनों को जोड़ दीजिए, दोनों को जोड़ दीजिए और दो से डिवाइड कर दीजिए, तो माइनस दो और माइनस चार क्या हो जाएगा, माइनस आठ यानी माइनस चार, और इधर क्या हो जाएगा, इधर दो, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी बच्चा ने बिल्कुल सही मारा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि इतने इतने इतना संरेखी हो तो, ठीक है, तो संरेखी हो तो क्या होगा, तो संरेखी मतलब कि त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या कर देना है, जीरो कर देना है। आपने कोई निर्देशांक ज्यामिति में पढ़ा हो तो ए बराबर टू बी निकलेगा। चलिए इतना इतना त्रिभुज के शीर्षक का केंद्र हो, ठीक है, तीन हो, तो सी का नियामक क्या हो जाएगा, तो तीनों को जोड़ दीजिए, दो एक प्लस और एक थ्री लिख लीजिए और बट्टा में तीन कर दीजिए, यहाँ पे तितरी का नौ, नौ में से तीन गया तो कितना बचेगा, छः बचेगा, और छः जीरो कोमा क्या है, तो ऑप्शन नंबर सी है, तो एकदम बिल्कुल सही जवाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इतना इतना क्या है, तो क्वेश्चन को छोड़ दीजिएगा, यह क्वेश्चन नहीं बनाना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं बनाना था, आपसे नहीं बनेगा क्योंकि वह थोड़ा घुमा के क्वेश्चन दिया था, ठीक है। तो इसका अगर आप सॉल्यूशन करेंगे, यहाँ पे क्या करना है, ठीक है, तो फोर बाई एक्स माइनस चार के बराबर कर देना है एट बटा थ्री एक्स माइनस उन्नीस का बराबर कर देना है। तो यहाँ से अगर आप एक्स निकाल लें तो आपको एक्स क्या मिलेगा, तो पंद्रह का ग्यारह मिलेगा एक्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इतना इतना हो तो सी का मान क्या होगा, तो सी का मान आपका नब्बे डिग्री होगा। कैसे होगा, तो आइए देख लेते हैं। तो ए बी का वैल्यू यहाँ ए बी सी मान लेते हैं, तो ए बी सी यहाँ पे तेरह हो जाएगा, बी सी बारह है, ये पंद्रह है, ठीक है। ए सी क्या है, ए सी पाँच है, ए सी क्या है, पाँच है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या पूछ रहा है, सी पूछ रहा है ना, तो यह सी मान लेते हैं या बी मान लेते हैं। आइए देखते हैं, यहाँ पे क्या मान लेते हैं, ए सी बी मान लेते हैं, ठीक है। तो ए सी आपको कितना दिया है सर, तो ए सी आपको कितना दिया है पाँच, बी सी कितना दिया है, बी सी बारह और तेरह दिया है, ठीक है। तो यह नाइन्टी बनाएगा क्योंकि यह ज़्यादा है, ठीक है। तो तेरह नाइन्टी इज राइट आंसर। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का तो परिमापों का अनुपात कितना हो जाएगा, तो परिमापों समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल रूट अंडर थ्री बाई भुजा का स्क्वायर से आप निकाले होंगे, तो इसका आंसर ऐसे ऐसे सवाल को छोड़ा जाता है, लेकिन आपको हम आंसर बता देते हैं, तीन, तीन रेशियो दो हो जाएगा। इसका इतना दिया है तो इसका क्षेत्रफलों का अनुपात तो आपको जब भुजाओं का अनुपात दे दे तो क्षेत्रफलों का अनुपात आप आसानी से निकाल सकते हैं उसका वर्क करके, तो option number B is right answer. चलिए इतना इतना समरूप हो तो इसका क्षेत्रफल निकालना तो क्या हो जाएगा, उसका क्या कर देंगे तो सिक्स दशमलव पाँच और पाँच दशमलव दो निकाल देंगे तो दशमलव से दशमलव उड़ गया, तो आपका क्या निकल जाएगा, यहाँ से अगर क्षेत्रफल निकालने जाएंगे तो आपका क्या निकलेगा, परफेक्ट एकदम इलास्टिक क्या निकलेगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए एक समबाहु त्रिभुज का ए है तो ऊंचाई क्या हो जाएगा, तो root under three by four two या भुजा हो जाएगा। चलिए समानांतर श्रेणी का पैंतीसवां पद ए प्लस क्या निकाल दीजिएगा, चौंतीस डी निकाल दीजिएगा, तो आपका आंसर कौन सा आएगा, तो हम बता देते हैं आपका आंसर कौन सा आएगा। तो इक्कीस का हमारा आपका आपका ऑप्शन आया होगा बेरासी आएगा, बेरासी is right answer. Next question क्या कर रहा है, समानांतर श्रेणी का तिरानवे में पदों की संख्या कितना है, तो तिरानवे माइनस क्या कर दीजिएगा नौ तीन, आप बट्टा में क्या हो जाएगा, बट्टा में माइनस का पाँच कीजिएगा तो आपका आंसर जो भी आएगा आपका वह सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है, पाँच कीजिएगा, पाँच कीजिएगा तो आपका कौन सा हो जाएगा, बाईस का आपका सही जवाब कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा उन्नीस is right answer. Next question, समानांतर तीस पदों का योगफल, तो एन बराबर हमारा क्या है तीस है, ए बराबर क्या है एक है, डी बराबर कितना है दो है। तो यहाँ से अगर आप निकालते हैं तो नौ सौ हो जाएगा, option number A is right answer. बिंदु इतना इतना चतुर्थांश तो माइनस माइनस कहाँ होता है, ई प्लस ई माइनस माइनस कहाँ होता है, तो तीसरा का चतुर्थांश में है, option number C is राइट आंसर। नेक्स्ट बी इतना इतना के बीच की दूरी क्या होगी, तो क्या होगी, तो पाँच पाँच होगी, option number B is right answer. चलिए इतना इतना इतना, ठीक है, यदि एक बिंदु बी एक्स अक्ष पर लंब डाला जाए, देखिए बी से क्या डाल रहा है, एक्स अक्ष से लंब डाला जा रहा है और वाई अक्ष से यहाँ से दस लंब डाला जा रहा है, यहाँ से पाँच, ठीक है, तो यह क्या हो गया, वाई अक्ष का निर्देशांक हो गया यह पाँच पाँच, ठीक है, एक्स अक्ष का, तो पाँच और दस हो जाएगा, option number A is right answer. इतना इतना के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, तो बीच की दूरी सेकंड माइनस फर्स्ट यानी तीन का स्क्वायर और फिर तीन का स्क्वायर, तीन तीन का नौ, नौ किसका होता है, तो तीन तीन का नौ दूनी का अठारह, option number B is right answer. Next question, Y अक्ष इतना समदुरुस्त, ठीक है, तो जीरो कोमा वाई से अगर समदुरुस्त देखा जाए, या फर्स्ट शिफ्ट का ही क्वेश्चन है, तो option number C is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इतना इतना के आयतों का विकर्ण क्या हो जाएगा, तो आयतों का विकर्ण, ठीक है, तो उनतीस को भी क्या कर देते हैं, तो उनतीस को हमारा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी दस हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि जीरो कॉमा चार जीरो जीरो तीन जीरो के शीर्षकों का नियामक हो तो त्रिभुज के परिमिति क्या हो जाएगा, तो त्रिभुज का परिमिति क्या होता है, त्रिभुज का परिमिति इसको क्या करेंगे, तो इसका हम क्या निकाल लेंगे, इसका क्या निकाल लेंगे, तो जीरो जीरो यह नहीं होगा, ठीक है, तो इसका सही जवाब हम बता देते हैं, इसका सही जवाब तीस का हमारा सही जवाब कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बारह हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा बहुपद नहीं है, तो एक रूट में है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इसमें से घात कितना हो जाएगा, तो इसका घात चार दो छः हो जाएगा, option number B is right answer. यहाँ पे अगर समझाने चाहे तो बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, तो इस कारण आपका केवल क्या कीजिए तो मिलाते चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन चौंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि इतना के शून्यकों का, ठीक है, तो एम का मान, ठीक है, तो माइनस चार इसमें आपको क्या कर देना है, पुट कर देना है, तो माइनस चार पुट कीजिएगा तो आपको कौन सा आंसर मिलेगा, तो आइए देख लेते हैं। तो चौंतीस का अगर आपका माइनस पुट कीजिएगा तो नौ निकलेगा, option number C is right answer. पैंतीस नंबर पी एक्स इतना का शून्यक एक है, ठीक है, एक शून्यक है, तो एक का मान क्या हो जाएगा, तो शून्यक एक है, इसमें एक पुट कर देना है, तो अगर आप एक पुट कीजिएगा तो पैंतीस का आपका एक आएगा, option number B is right answer, ठीक है। बहुपद इतना का क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, इतना इतना के मान निकालिए, तो अल्फा प्लस बीटा यहाँ से निकालिएगा तो कितना निकलेगा, तीन निकलेगा, तीन से तीन कटा दीजिएगा तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, इतना इतना का पी एक्स का गुणनखंड क्या होगा, तो क्या होगा, x plus x plus x minus पाँच हो जाएगा, option number A is right answer. उनचालीस नंबर सवाल, इतना इतना का भाग दिया जाए तो भागफल का घात क्या होगा, तो भागफल का घात आपका क्या हो जाएगा, तो यहाँ से एक्स स्क्वायर से क्या दे रहे हैं, एक्स के पावर फोर में दे रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इतना इतना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स का प्लस आठ, तो इसका क्या हो जाएगा, तो alpha plus beta square minus तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर कर देंगे, यानी पच्चीस हो जाएगा, option number A is right answer. Next question देखते हैं, बहुत जल्दी जल्दी कर लेते हैं, ठीक है। वृत्त का केंद्र से इतना लेवा के जीवा की लंबवत दूरी तीन है, तो वृत्त का त्रिज्या क्या हो जाएगा, तो पाँच हो जाएगा, option number B is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, स्पर्श उभयनिष्ठ रेखाओं का क्या हो जाएगा, तो दो वृत्त स्पर्श कर रहा है तो उभयनिष्ठ कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, option number A is right answer. Next question क्या करें, यदि जीवा की लंबाई आठ है तो जी बराबर हो तो जीवा के केंद्र पर बनाएगा कोण क्या होगा, तो जीवा के केंद्र पर बनाएगा कोण, तो तैंतालीस को क्या कर देते हैं, स्किप कर देते हैं यह क्वेश्चन, ठीक है। चलिए इसको भी स्किप करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहते हैं, कहता है कि टेन टू ए बराबर कॉट ए माइनस अठारह डिग्री टू ए न्यून कोण हो तो ए का मान क्या होगा, तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, टेन को क्या कर सकते हैं, टेन को क्या लिख सकते हैं, तो cot cot ninety minus two A लिख सकते हैं और ninety minus two A, ninety minus two A करके ए माइनस अट्ठारह से निकाल सकते हैं यहाँ से ए का वैल्यू। तो अगर आप ए का वैल्यू निकालेंगे तो आप क्या पाएंगे मेरे दोस्त, तो क्या पाएंगे, तो छत्तीस पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहे हैं, यदि साइन थीटा बराबर रूट अंडर तीन बाई टू है तो tan square theta plus minus one का वैल्यू क्या होगा, तो क्या होगा, तो क्या होगा, तो टू होगा। Option number C is right answer. Next question क्या कर रहा है, nine sec cosec square nine cot square, तो क्या हो जाएगा इसका सही जवाब, तो नौ यहाँ से कॉमन निकल जाएगा, नौ एक प्लस कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। Option number B is right answer. Sine theta बराबर ए बटा बी हो जाएगा, तो इसका मान क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, सेक थीटा बराबर तेरह बटा बारह, तो कॉट थीटा, तो यहाँ से पी बटा एच वाला सभी फॉर्म है, ठीक है, पी बटा एच, एच बटा पी, ठीक है, एच बटा बी, तो यहाँ से निकालिएगा तो आपको क्या निकल के आएगा, उनचास का अनुपात वाला सब सवाल है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पचास नंबर सवाल, ठीक है, पचास नंबर क्वेश्चन, पचास नंबर क्वेश्चन, ठीक है। ये खाली सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किए होंगे तो कर लेंगे और दोस्तों के पास शेयर भी कर देंगे, ठीक है। Cos theta is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, घनाभ की संपूर्ण पृष्ठीय, तो घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर होता है, तो यहाँ से ए का वैल्यू निकालिएगा और आयतन पुट करिएगा, आयतन का क्या होता है, एक ही होता है, ठीक है, तो निकल जाएगा दो सौ सोलह। दो घनों का आयतन का अनुपात इतना इतना है, तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो यहाँ से आप निकालिएगा तो आपको क्या पाइएगा, घन का आयतन एक ही होता है, ठीक है, तो यहाँ से एक बटा चार निकलेगा संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका स्क्वायर कर दीजिए तो एक सौ बटा सोलह। चलिए दो बेलनों का आयतन का अनुपात ऊंचाई एक बटा दो हो तो त्रिज्याओं का अनुपात क्या होता है, दो ratio two root under two upon A, ठीक है। बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना है तो बयासी अट्ठाईस है, ठीक है, तो ये भी फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा था, तो option number C is right answer. चलिए इतना है तो चाप की लंबाई पूछा है, तो चाप की लंबाई क्या होता है, टू पाई आर थीटा बटा तीन सौ साठ इज राइट आंसर. चलिए शंकु की त्रिज्या कितना है, ठीक है, तो उसका क्या होता है, तो शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, pi r into pi r square pi r into r plus L होता है, उसी को फॉर सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख दिया है। एक अंठावन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, ये भी इजी क्वेश्चन था, तो पच्चीस बटा नौ हो जाएगा। आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाला पिघला कर इतना शंकु ले जाया जाता है, तो दोनों को क्या कर देना है, आपको बराबर कर देना है, बराबर कीजिएगा तो आपको आंसर मिलेगा, क्या आंसर मिलेगा, आठ सेंटीमीटर मिलेगा। यदि गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल छः सौ सोलह है तो गोला का व्यास क्या होगा, तो साठ का हमारा सही जवाब कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ए सात सेंटीमीटर होगा। पी इतना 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 का है, ठीक है, तो इसका सही जवाब हम बता देते हैं, चार तीन दस एक ग्यारह, ग्यारह में से दो गया तो नौ, ठीक है, चार तीन सात, सात एक आठ, आठ में से दो गया तो छः, option number A is right answer. बासठ नंबर निम्नलिखित में से द्विघात समीकरण है, तो द्विघात समीकरण हमारा ऑप्शन नंबर बी है। द्विघात समीकरण इतने तक का गुणनफल का पी का क्या मान होगा, ठीक है, तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा पी का मान, तो यहाँ से पी का मान हमारा छः हो जाएगा, option number C is right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, चौसठ, इतना चौसठ के, के किस मान के लिए मूल वास्तविक और समान होगा, तो डी बराबर जीरो पुट कर दीजिएगा, तो पैंसठ का हमारा आपका सही जवाब होगा नौ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, द्विघात समीकरण इतने का प्रकृति क्या होगा, तो वास्तविक वो क्या होगा, वास्तविक और समान, वास्तविक और समान होगा, सॉरी वास्तविक और समान होगा, क्योंकि डी का वैल्यू यहाँ पे जीरो होगा। यहाँ पे दूसरा मूल कौन सा होगा, तो दूसरा मूल हमारा क्या हो जाएगा, तो दूसरा मूल हमारा तीन होगा, ठीक है, तीन होगा, तीन होगा, तीन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन कि द्विघात समीकरण इतना तो अल्फा प्लस बीटा का स्क्वायर वह same as it is question किसमें पूछा था, तो same as it is question first sitting में पूछा था। इतना का मूल्य क्या होगा, तो इतना का मूल्य क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इतना इतना का उभयनिष्ठ अब क्यू माइनस पी पूछा है, ठीक है, पी माइनस क्यू नहीं पूछा है, क्यू माइनस पी पूछा है, तो सत्तर का हमारा सही जवाब कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, नौ हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पाँच के प्रथम सात पाँच सात गुणजों का मध्य, तो मध्य क्या करते हैं, सभी को जोड़कर उतना से डिवाइड मार देते हैं, तो इकहत्तर का हमारा सही जवाब कौन सा हो जाएगा, बीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इतना इतना का माध्यिका का हो जाएगा, तो बढ़ते हुए क्रम में सजा दीजिएगा तो सोलह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पच्चीस पंद्रह का बहुलक क्या होगा, तो बहुलक सबसे ज्यादा रिपीट क्या हो रहा है, पच्चीस हो रहा है, ऑप्शन नंबर बी। बराबर तो क्या हो जाएगा, यहाँ से आप निकाल सकते हैं तीन गुने माध्य गुने दो माइनस टू इंटू माध्य, तो यहाँ से निकालिएगा तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इतना इतना का माध्य का हो जाएगा, तो सभी को जोड़ के उतना से डिवाइड मार दीजिएगा, तो पचहत्तर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रायिकता का न्यूनतम मान क्या होता है, तो जीरो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसकी यदि घटना इतना है तो क्या हो जाएगा, तो जीरो दशमलव सिक्स पाँच हो जाएगा। तीन सिक्कों को उछालने में परिमाणों की संख्या कितना होता है, आठ होता है। निम्नलिखित में घटना प्रायिकता कौन नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी है। इजी इजी क्वेश्चन था, पाँच सौ पाँच से कम की संख्या कितनी है, तो सी हो जाएगा। अस्सी का क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बीस को क्वेश्चन, तो यह कौन सा है, अपरिमेय संख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या का गुणनफल क्या होता है, अपरिमेय संख्या होता है संतावन का संतर्फल, तो यह गलत किया है बच्चा ने, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, संतावन बटा निन्यानवे हो जाएगा, इसको कटाइएगा तो आपका क्या होगा, निन्यानवे बटा तैंतीस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चौरासी नंबर क्वेश्चन देते हैं, तो चौरासी नंबर क्वेश्चन का क्या हो जाएगा सही जवाब, इसको अगर कीजिएगा तो दो हो जाएगा, option number A is right answer. Next question देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, इतना क्या क्या होगा, तो अपरिमेय संख्या होगा, इतना को पी बाई क्यू के रूप में प्रयोग करिएगा, तो देखिए यहाँ पे कितना बच्चा दो के पावर तीन और पाँच के पावर तीन मारा होगा, जो गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे आपका ऊपर तीन सौ पचहत्तर है जो पाँच का क्यू है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पाँच पाँच का क्यू नहीं, पाँच के क्यू से कट जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, कह रहा है कि चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, इतना का मसत दोनों को क्या करना है, गुणनफल करके अब पाँच से डिवाइड मारिएगा तो आपका कितना निकल के आएगा, तो सतासी का आपका निकल के आएगा, ऑप्शन नंबर सी तीन सौ पंद्रह निकल के आएगा। देखिए कैसे करेंगे, पाँच गुने एक सौ पाँच बटा क्या कर देंगे पाँच, तो यहाँ से तीन निकलेगा तो एक सौ क्या हो जाएगा, चलिए भाग, तो यहाँ पे ए बी क्यू का मान रख दीजिएगा, बी क्यू आर का मान रखिएगा तो अट्ठासी का आपका बिल्कुल सही जो हो जाएगा तेरह पैंसठ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो यह हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नब्बे देख लेते हैं, तो इसका दशमलव प्रसार शांत किसमें होगा, तो इसमें क्योंकि सेवन के पावर तीन से क्या कट जाएगा, तीन सौ तैंतालीस कट जाएगा। इसका व्युत्पन्न रूप क्या होगा, छोटा रूप कॉस थीटा हो जाएगा। इसका मान देखा जाए तो कॉट साठ का वैल्यू क्या होता है, तो कॉस साठ का वैल्यू क्या होता है सर, तो वन बटा रूट अंडर तीन हो जाता है, और sine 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 two degree, ठीक है, इसका मान देख लेते हैं, इसका मान क्या हो जाएगा, तो टेन साठ मारा है बच्चा ने, तो आइए हम बताते हैं क्या हो जाएगा, तो सेक यहाँ से क्या हो जाएगा, एकदम बिल्कुल सही मारा है ऑप्शन नंबर बी, इसका भी ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचानवे नंबर सवाल, तीन टेन स्क्वायर साठ, तो पंचानवे का हमारा सही जवाब कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इधर देखा जाए तो इसका क्या हो जाएगा, सेक सी बाई टू हो जाएगा, और संतानवे का देखा जाए तो यह इसका क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो के वाला का क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। निन्यानवे देख लेते हैं तो क्या हो जाएगा, निन्यानवे का, निन्यानवे का देखा जाए तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, और सही का देखा जाए तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो यही सेशन था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।